नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। अगस्त का महीना भी पूरा हो चुका है और शानदार तेज़ी के साथ पूरा हुआ है। 16,000 का तो लेवल टूटा ही, लेकिन 17,000 का लेवल भी इसी महीने में हमें टूटता हुआ नजर आया है। तो इस दौरान PFP प्रो मेंबर्स के साथ मिलकर हमने क्या ट्रेड किया, हमारा परफॉर्मेंस कैसा रहा है, ये मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो जून जुलाई में तो कंसोलिडेशन देखने को मिला, 15,500 से 16,000 के बीच में ही ट्रेड कर रहा था निफ्टी फिफ्टी। तो ये एक ऐसा समय था जब लार्ज कैप अंडर परफॉर्म कर रहा था, लेकिन स्मॉल कैप मिड कैप में बहुत अच्छी तेजी चल रही थी। तो हमने वहां पर बहुत सारे ट्रेड लिए, बहुत अच्छा प्रॉफिट भी कमाया स्विंग ट्रेड से। लेकिन अगस्त की शुरुआत में ब्रेकआउट देखने को मिला, निफ्टी फिफ्टी सोलह हज़ार के ऊपर जाता हुआ नजर आया। जैसे ये ब्रेकआउट हुआ, लार्ज कैप ने परफॉर्म करना शुरू कर दिया और स्मॉल कैप मिड कैप में आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। उसके बाद बीएसई का वो सर्किट वाला सर्कुलर आया, जिसके कारण स्मॉल कैप मिड कैप में गिरावट आपको कंटिन्यू रहती हुई नजर आई। तो यहाँ तक तो जो पंद्रह बीस दिन थे शुरुआत के, लार्ज कैप चुनिंदा स्टॉक्स परफॉर्म कर रहे थे, लेकिन बाकी स्टॉक में आपको परफॉर्मेंस इतना देखने को नहीं मिल रहा था। स्मॉल कैप मिड कैप नीचे जा रहे थे। तो सेगमेंट रोटेशन की वजह से हमारे जो ट्रेड्स थे ज़्यादातर स्टॉप लॉस हिट होते हुए नजर आए। फिर हमने यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हो गए, उसके बाद जब नए ट्रेड्स इनिशिएट किए तब स्मॉल कैप मिड कैप में भी रिकवरी शुरू हो चुकी थी और लार्ज कैप तो वैसे ही अभी परफॉर्म करना शुरू कर दिया था। तो हमने तीनों में थोड़े थोड़े ट्रेड्स लिए और जो लास्ट लेग ऑफ रैली आपको दिखाई पड़ती है, लास्ट दस दिन में जो रैली देखने को मिली है वहां पर तीनों ने परफॉर्म किया है। Small cap, mid cap, large cap सबने परफॉर्म किया और one of the best month देखने को मिला। तो शुरुआत में बीस दिन ऐसा लग रहा था कि अगस्त हमारा पहला महीना हो जाएगा जहां पर हम नो प्रॉफिट नो लॉस या फिर माइनर लॉस में हो जाएगा, ये मंथ में ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। लेकिन कंसिस्टेंसी फॉलो करने की वजह से लास्ट दस दिन में सिचुएशन एकदम से पलट गई और one of the best month हमें दिखाई पड़ता है। तो कौन से कौन से हमने ट्रेड्स लिए हैं, कहां पर प्रॉफिट कहां पर लॉस हुआ, ये मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो मैं आपके साथ वो ट्रेड शेयर करने वाला हूं जो कि अगस्त के महीने में कंप्लीट हुए हैं। भले ही हमने वो जून में इनिशिएट किया था या फिर जुलाई में इनिशिएट किया था, लेकिन अगर वो कंप्लीट अगस्त में हुआ है तो वो ट्रेड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और सबसे पहला ट्रेड जो कि हमने इनिशिएट भी किया था और कंप्लीट भी हो चुका था अगस्त के महीने में, वो था इंडिको रेमेडीज़ का स्विंग ट्रेड। 450 से 460 का बाय रेंज था, 480 का टारगेट और 430 का स्टॉप लॉस था। यहाँ पर आप देख पाएंगे हमें एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, यहाँ पर हमने खरीद लिया और उसी दिन पे एक्चुअली हमें टारगेट भी रीच होता हुआ नजर आया। तो अगस्त की शुरुआत तो हमें अच्छी देखने को मिली। ये सेकेंड अगस्त की बात है शायद, उसी दिन पर, ये पहले ही दिन पर हमने खरीद भी लिया और उसी दिन पर टारगेट भी रीच होता हुआ नजर आया। नेक्स्ट ट्रेड है टाटा स्टील बीएसएल, 92 से 94 का बाय रेंज था, 105 का टारगेट और 87 का स्टॉप लॉस था। ये हमने लिया एक्चुअली जुलाई में था, एकदम शुरुआत में, सेकेंड या थर्ड जुलाई में, लेकिन कंप्लीट अगस्त की शुरुआत में हुआ था। तो यहाँ पर हमने ये ट्रेड लिया था, ये ब्रेकआउट को देखते हुए इस दिन हमने ट्रेड लिया, लेकिन उसके बाद गिरावट कंटिन्यू रहती हुई नजर आई और यहाँ पर परफॉर्मेंस देखने को मिला। इसके रिजल्ट्स आने वाले थे तो मैंने यहाँ पर 99 पर एग्जिट कर दिया। रिजल्ट्स अगर अच्छे नहीं आते हैं, गैप डाउन हो जाता है तो बेकार में लॉस देखने को मिलेगा, इसलिए हमने 99 पर हमने कुछ पाँच छः परसेंट का प्रॉफिट लेकर इस ट्रेड को क्लोज कर दिया।
एम्बर एंटरप्राइजेस में स्विंग ट्रेड लिया था 3020 से 3040 का बाय रेंज था, 3150 का टारगेट और स्टॉप लॉस था 2950 का। आपको पता होगा तो एम्बर एंटरप्राइजेस में गिरावट चल रही थी, फिर एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली, ये वापस ट्रेंडिंग होता हुआ नजर आता था, तो यहाँ पर हमने ट्रेड लिया। उसके बाद ये स्टॉक वापस नीचे आता हुआ नजर आया। ये वो टाइम था जब स्टॉप लॉसेस हिट होना शुरू हो चुके थे, क्योंकि स्मॉल कैप मिड कैप में करेक्शन देखने को मिला था, तो एम्बर एंटरप्राइजेस में स्टॉप लॉस हिट हो गया। नेक्स्ट हमने बीपीसीएल में स्विंग लिया, 455 से 460 का बाय रेंज, 480 का टारगेट, ट्रिपल फोर का हमने स्टॉप लॉस लिया था। बीपीसीएल में भी हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी, यहाँ पर रिकवरी आई, फिर से गिरावट देखने को मिली। तो आरएसआई हमने देखा था, आरएसआई में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिली थी, तो यहाँ पर हमने ट्रेड लिया, लेकिन चांस ऐसे थे कि हमारी किस्मत ऐसी थी कि यहाँ पर फिर से गिरावट देखने को मिली। फिलहाल ये स्टॉक ऊपर पहुँच चुका है, लेकिन एक बार यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट होता हुआ नजर आया, तो आप समझ सकते हैं कि लार्ज कैप परफॉर्म कर रहा था, उसके बावजूद बीपीसीएल ने परफॉर्म नहीं किया, यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। तो शुरुआत हमारी अच्छी नहीं रही थी अगस्त का महीना। बी सॉफ्ट में हमने स्विंग लिया 405 से 415 का बाय रेंज, 430 का पहला टारगेट, 389 का स्टॉप लॉस था। तो ये भी ट्रेंडिंग चल रहा था, ये सिंपल था, 20 डेज के मूविंग एवरेज पर बार बार सपोर्ट लेता था, वहीं से ऊपर जाता था, तो हमने बस यही नोटिस किया, यहाँ पर हमने खरीद लिया। उसके बाद स्टॉक में हमें अच्छी तेजी देखने को मिली, 440 तक भी हमें जाता हुआ नजर आया, दूसरा टारगेट भी अचीव होता हुआ नजर आया था। रिलैक्सो में हमने स्विंग ट्रेड लिया 1170 से 1185 का बाय रेंज, 1250 का पहला टारगेट और 1120 का स्टॉप लॉस था। यहाँ पर एक ट्रायंगल टाइप का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा था, तो यहाँ पर हमने खरीदा और 1250 का टारगेट भी हमें कुछ ही दिनों में, 2-3 दिन में रीच होता हुआ नजर आया, तो ये भी टारगेट रीच हो गया था। नेशनल एल्यूमिनियम यानी कि नैल्को में स्विंग लिया 81 से 84, 89 का पहला टारगेट और स्टॉप लॉस था 77 रुपीज़ का। अब ये वो टाइम था जब ये गिरावट तो प्रॉफिट बुकिंग की वजह से आपको देखने को मिली, जैसे ही लार्ज कैप ने परफॉर्म किया और स्मॉल कैप मिड कैप में आपको गिरावट देखने को मिली और फिर से थोड़े से रिकवरी के साइंस चल रहे थे, वहाँ पर हमने खरीदा, लेकिन हमें पता नहीं था कि अभी ये सर्कुलर वाला आगे आने वाला है, तो इसकी वजह से यहाँ पर भी हमें स्टॉप लॉस हिट होता नजर आया। तो फिफ्टी डेज के मूविंग एवरेज पर हमेशा सपोर्ट लेता था, तो यहाँ पर हमने खरीदारी कर ली, एक्चुअली ये दिन पे खरीदारी थी। उसके बाद ये स्टॉप लॉस हिट हो चुका, क्योंकि अभी भी जो बीएसई का सर्कुलर आया था उसका फियर बाद में हमें इंपैक्ट होता हुआ नजर आया, उसका जो डर था, उसकी जो गिरावट थी आगे देखने को मिली, तो यहाँ पर भी स्टॉप लॉस हिट हो गया। रेन इंडस्ट्री में भी हमने स्विंग ट्रेड लिया था 230 से 235 का बाय रेंज, 260 का पहला टारगेट और 215 का स्टॉप लॉस था। यहाँ पर भी सेम 50 डेज के मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेता था, लेकिन यहाँ पर अभी तक वो बीएसई का सर्कुलर बाकी था आने का, तो यहाँ पर फिर से गिरावट देखने को मिली, स्टॉप लॉस हिट हो गया था। नेक्स्ट है बजाज ऑटो में हमने यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए सजेस्ट किया था कि अच्छा शेयर है, अच्छे प्राइस पर चल रहा है, 3800 से करके 3850 के रेंज में एक्यूमुलेट कर सकते हैं और एज अ ट्रेड भी इसे इनिशिएट किया जा सकता था। तो हमने पोजिशनल ट्रेड बताया, 3800 से 3850 का बाय रेंज, 4300 का पहला टारगेट और स्टॉप लॉस 3680 का। तो यहाँ पर ये देखिए गिरावट देखने को मिली, फिर ऊपर गया थोड़ा सा, फिर से गिरावट हुई, फिर से ऊपर गया। तो ये वो टाइम था जहाँ पर कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा था और आरएसआई में आपको स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आती थी। तो यहाँ पर हमने ट्रेड इनिशिएट किया, लेकिन उसके बाद यहाँ पर ब्रेकडाउन हो गया, फिर से हमें गिरावट देखने को मिली और स्टॉप लॉस हिट होता हुआ नजर आया। अल्काइल एमाइंस में हमने स्विंग ट्रेड लिया 4150 से 4250 का बाय रेंज था, टारगेट पहला था 4600 का और स्टॉप लॉस 4000 का। तो ये भी वही ट्रेड है जैसे हमने रेन इंडस्ट्री लिया या फिर नैल्को लिया, उसी टाइम पे ये सारे ट्रेड्स हमने लिए थे। यहाँ पर ये कॉन्सोलिडेट कर रहा था। जनरली आप चार्ट देखेंगे तो आपको पता चलेगा 20 डेज के मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेता है, वापस तेजी आती है। तो यहाँ पर हमने ट्रेड ले लिया, लेकिन उसके बाद ये चार का स्टॉप लॉस भी हमें हिट होता हुआ नजर आया था। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में हमने पोजिशनल ट्रेड लेना शुरू किया। अब ये लास्ट टाइम आ रहा है, अभी यहाँ पर जो अगस्त का आधा महीना ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, अभी यहाँ पर प्रॉफिट के ट्रेड्स आना शुरू हो जाएंगे। 1440 से 1460 का बाय रेंज था, 1600 का पहला टारगेट और 1400 का स्टॉप लॉस था। यहाँ पर ये कॉन्सोलिडेट कर रहा था, अच्छी रेंज दिखाई पड़ती थी, तो ट्रेड हमने इनिशिएट किया। उसके बाद ये भी हमें टारगेट रीच होता हुआ नजर आया, यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। उसके बाद हमने एक और पोस्ट शेयर किया था, ये बताकर कि भाई स्मॉल कैप मिड कैप में ऑलरेडी अच्छा रनअप देखने को मिला है, वैल्यूएशन एक्सपेंसिव हो चुके हैं, तो लमसम Investment करना तो मेरे हिसाब से रिस्की हो जाएगा। लेकिन ऑफकोर्स यहाँ पर रैली चल रही है तो उसका हिस्सा बनना ज़रूरी है। तो जो अच्छे मिड कैप और स्मॉल कैप्स में गिरावट हुई है ये सर्कुलर की न्यूज़ की वजह से, उसके बाद तो क्लैरिफिकेशन भी आ गया था, तो अच्छे स्टॉक्स में हम एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन अभी रनअप इतना हो चुका है कि बिना स्टॉप लॉस के खरीदना मेरे हिसाब से रिस्की है, तो स्टॉप लॉस यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो तीन स्टॉक हमने सजेस्ट किए थे, तीनों स्टॉक अच्छे हैं, क्वालिटी स्टॉक हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने के लायक है और एज अ ट्रेड भी इनिशिएट किया जा सकता है। हमने पॉलीकैब में 1880 से 1900 का बाय रेंज बताया था, स्टॉप लॉस 1760 का, एस्ट्रल में 2030, 2060, 1940 का स्टॉप लॉस। एस्ट्रल वाला अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। आई एक्स 405 से 410 का बाय रेंज और 383 का stop loss. As a investment भी इसे लिया जा सकता था और एज अ स्विंग ट्रेड भी लिया जा सकता था। यहाँ पर 10-20% का जैसे ही कोई अपसाइड आएगा, जैसे ही मुझे कोई रेजिस्टेंस नजर आएगा तो मैं आपको बताऊंगा, यहाँ से आप एग्जिट लेने के बारे में सोच सकते हैं। इस प्रकार से ये हमने पोस्ट दिया था। तो आई एक्स में बहुत अच्छी तेजी देखने को मिली, ये ट्रेड हमने यहाँ पर इनिशिएट किया था। रेन इंडस्ट्री जब लिया, नैल्को जब लिया, उसी के साथ लिया था, लेकिन वो नैल्को, रेन इंडस्ट्री वो सब फेल हो गए, आई एक्स फिर भी बच गया था। यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ, एक बार हमें यहाँ पर गिरावट देखने को भी मिली, लेकिन स्टॉप लॉस बच गया। उसके बाद वापस एक शानदार तेजी देखने को मिली, स्टॉक हमें 550 तक जाता हुआ नजर आया। हमने कुछ 500 के आसपास यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया है, उसी के आसपास प्रॉफिट बुक किया, हमें यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। पॉलीकैब में भी हमने यहाँ पर ट्रेड इनिशिएट किया, उसके बाद थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ, नहीं एक्चुअली ये हमने यहाँ पर इनिशिएट किया था, सॉरी, यहाँ पर ये ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद हमने इनिशिएट किया, फिर थोड़ी सी गिरावट हो गई, लेकिन उसके बाद बहुत अच्छी रैली देखने को मिली। इसे हमने 2110 के आसपास एग्जिट किया है, यहाँ पर भी बहुत अच्छा प्रॉफिट हमें दिखाई पड़ा।
एयरटेल में हमने स्विंग ट्रेड लिया था 600 से 605 का, हमारा बाय रेंज था 630 का पहला टारगेट, 582 का हमारा स्टॉप लॉस था। भारतीय एयरटेल में भी हमें यहाँ पर एक अच्छा रनअप देखने को मिला था, उसके बाद थोड़ा सा करेक्शन हुआ। 20 डेज़ के मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेने की कोशिश की, यहाँ पर एक अच्छा पैटर्न भी बन रहा था, हमने यहाँ पर ट्रेड इनिशिएट किया, उसके बाद अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। एक्चुअली तीनों जो टारगेट थे वो एक ही दिन में हमें अचीव होते हुए नजर आए थे। मैं जो भी ट्रेड्स PFP प्रो मेंबर्स के साथ शेयर करता हूं उसका एक एक्सेल शीट मेंटेन करता हूं, वही एक्सेल शीट आपके सामने है। तो जुलाई के अगस्त के महीने में हमने जितने भी ट्रेड्स कंप्लीट किए हैं वो सारी ट्रेड्स आपके सामने आप देख पाएंगे। ये जो टाटा स्टील बीएसएल का है हमने सेवन तारीख को लिया था, सेवन जुलाई को हमने इनिशिएट किया था, लेकिन कंप्लीट ये फोर्थ अगस्त को हुआ है। तो इस हिसाब से सारी इन्फॉर्मेशन है, कब एग्जिट किया ये सब भी हमने यहाँ पर लिखा है। हमने जो ट्रेड्स आपको दिखाए इसके अलावा दो और ट्रेड्स हमने लिए थे, एक था इंडिया बुल्स रियल एस्टेट का और दूसरा था साइंट का ट्रेड। ये दोनों हमने फ्लैट एग्जिट किया है, बाय रेंज में ही हमने एग्जिट कर दिया, जहां पर खरीदा उसी के आसपास हमने एग्जिट कर दिया था, क्योंकि ये वापस जो नीचे आ रहे थे बीएसई सर्कुलर की वजह से, तो ये रेन इंडस्ट्री नालको तो हिट हो चुके थे, तो सेंटीमेंट खराब हो रहा था, इसलिए हमने यहाँ से भी एग्जिट कर दिया। तो बाय रेंज में ही एग्जिट किया, ये फ्लैट ट्रेड हो गया, नो प्रॉफिट नो लॉस में हमने एग्जिट कर दिया। मैं इसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट भी बनाता हूँ, यहाँ पर कितना प्रॉफिट हुआ कितना लॉस हुआ ये सब भी मेंटेन करता हूँ। तो इंडिको रेमेडीज से आप देख सकते हैं, यहाँ से हमने यहाँ पर पूरा प्रॉफिट देखा, दो प्रॉफिट देखने को मिले, उसके बाद दो लॉस हुआ, फिर दो प्रॉफिट हुआ, उसके बाद कंटिन्यूसली चार प्रॉफिट देखने को मिला। और जो नो प्रॉफिट नो लॉस वाले दो ट्रेड्स भी हमने एग्जिट किए थे, साइंट का और दूसरा था इंडिया बुल्स रियल एस्टेट का। ऑफकोर्स एग्जैक्ट प्राइसेस पे जहाँ पर खरीदा है कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, वहाँ पर भी किसी को थोड़ा प्रॉफिट किसी को थोड़ा लॉस देखने को मिला है। तो यहाँ पर चा, चार ट्रेड्स हमारे लॉस में गए हैं। उसके बाद आप देखिए, उसके बाद बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में इलेवन ट्वेंटी का प्रॉफिट हुआ है। ये हर एक ट्रेड जो है सिर्फ दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, पर ट्रेड टेन थाउजेंड से ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है, इन्वेस्टमेंट अमाउंट हमेशा सेम रखना है। आई एक्स में सेवनटीन फिफ्टी का शानदार प्रॉफिट हुआ, पॉलीकैब में इलेवन फिफ्टी का प्रॉफिट हुआ। हमने फोर सेवेंटी फाइव पे एग्जिट किया था, मैंने आपको फाइव हंड्रेड बताया वो गलत था, फोर सेवेंटी फाइव पे हमने एग्जिट किया। ये जो जो ट्रेड्स थे आई एक्स का, पॉलीकैब का और एस्टल का, ये तो मैंने यूट्यूब वीडियो पर भी शेयर किया था, उसका मैं आपको अपडेट भी कर रहा था Telegram Channel पर कि यहाँ पर अभी एग्जिट करना चाहिए ये सब। एयरटेल में देखिए हमने फाइव टेन का प्रॉफिट किया। मैं जब भी ये प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाता हूँ, जब भी ये यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि भाई कब खरीदा कब बेचा, तो जो हमारा टारगेट होता है मैं हमेशा पहला टारगेट ही कंसिडर करता हूँ। यहाँ पर एयरटेल में 630, 650 और 660 का टारगेट था शायद, सिक्स फिफ्टी का, सिक्स फोर्टी, सिक्स फिफ्टी, ये दो टारगेट थे और वो दोनों ही टारगेट हमें अचीव होते हुए नजर आए थे। लेकिन मैं यहाँ पर वो पहले ही दिन पे अचीव होते हुए नजर आए थे, लेकिन यहाँ पर मैं पहला ही टारगेट कंसिडर करता हूँ जो कि मिनिमम आप प्रॉफिट यहाँ पर कमा सकते हैं। इसका यहाँ पर मैंने एक्चुअली एक चार्ट भी बताया जो कि मैं आपको रेगुलरली हर मंथ शेयर भी करता हूँ। तो ये हमारा क्यूमुलेटिव प्रॉफिट है। जनवरी में हमारा प्रॉफिट हुआ, फरवरी कंटिन्यूसली प्रॉफिट में गया, जुलाई भी हमारा प्रॉफिट में गया, उसके बाद अप्रैल में एक्चुअली ऐसा लग रहा था कि ये प्रॉफिट में नहीं जाएगा, यहाँ पर लॉस देखने को मिलेगा, क्योंकि कंटिन्यूअसली मार्केट में यहाँ पर आपको अप डाउन्स देखने को मिल रहे थे। Mid cap small cap support ले रहे थे लेकिन ऊपर नहीं जा रहे थे, फिर से स्टॉप लॉसेस हिट हो रहे थे। अब लगा था कि यहाँ पर वापस आपको गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन बस रूल फॉलो करना है, कंसिस्टेंसी फॉलो करनी है। तो लास्ट में जो चार ट्रेड हुए हमारे, ये ICICI Lombard, IX, Polycab और एयरटेल, ये चार ट्रेड ने बचा लिया और शानदार प्रॉफिट देखने को मिला। और ये जो लॉस था वो तो रिकवर हुआ ही, लेकिन ऊपर भी बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ और one of the best month हमें दिखाई पड़ता है। क्यूमुलेटिव प्रॉफिट आप देख पाएंगे जुलाई तक 35,241 का प्रॉफिट था, जो कि बढ़कर हमें 40,744 होता हुआ नजर आता है। तो 5,000 से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिला। और मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं, और ये जो मैंने एक्सेल शीट मेंटेन किया है ये सोचकर मेंटेन किया है कि सपोज किसी के पास वन लाख रुपीज़ है और सारे ट्रेड में वो टेन थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करता है तो कैसा परफॉर्मेंस रहेगा, ये दिखाने के लिए मैंने ये एक्सेल शीट मेंटेन की है। तो फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट देखने को मिला, इसका मतलब है फाइव परसेंट के रिटर्न्स हमें अगस्त के महीने में दिखाई पड़ते हैं, जबकि हमारा स्मॉल कैप मिड कैप इतना परफॉर्म नहीं भी किया तो भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला। और हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का आप चार्ट देख पाएंगे, कंटिन्यूसली हमें ये ऊपर जाता हुआ नजर आता है, शानदार तेजी दिखाई पड़ती है, ज़्यादा ड्रॉडाउन भी हमें देखने को नहीं मिला है। तो इस वीडियो से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कंसिस्टेंसी फॉलो करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बीच में जब ये चार पाँच ट्रेड थोड़े से लूजिंग ट्रेड हो गए थे तो लोगों ने यहाँ पर हताश हो गए कि अभी ये करके ट्रेड करके मतलब नहीं है, स्विंग ट्रेड अभी बेकार हो गया। तो अब ये जो दो चार ट्रेड लास्ट में हमने दिए थे ICICI Lombard, IX, Polycab, वो कुछ लोगों ने लिया ही नहीं, वो कुछ ही ट्रेड्स ऐसे निकले जहां पर एक्सपोनेंशियल प्रॉफिट हो गया। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि कंसिस्टेंसी फॉलो करना जरूरी है, रूल्स को फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। एक लाख के कैपिटल से पिछले आठ महीनों में 40 परसेंट का शानदार प्रॉफिट होता हुआ नजर आता है। फिलहाल बुल रन चल रहा है इसलिए पॉसिबल है। हमारा टारगेट है टू परसेंट पर मंथ और पर ईयर हमारा 24 परसेंट रिटर्न्स बनना चाहिए। मैं हमेशा रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखना ज़्यादा पसंद करता हूं, क्योंकि लोग यहां पर गलती ये करते हैं कि एक साल मार्केट में रहेंगे लेकिन सौ साल के रिटर्न्स चाहिए, पैसे यहाँ पर हज़ार गुने करने हैं, सौ गुने करने हैं, ये मैं नहीं सोचता। मुझे यहाँ पर सौ साल के लिए रहना है, पचास साल के लिए रहना है, लेकिन अच्छे रिटर्न्स कंसिस्टेंटली बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस साल तो आठ महीने में भी यहाँ पर चालीस परसेंट के रिटर्न्स बन चुके हैं। अच्छी बात है, मैं बहुत ही खुश हूँ, मैं बहुत ही प्राउडली ये बताता हूँ। लेकिन ये मैं ज़रूर बताऊंगा कि हर साल ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। आपको जो मार्केट में लिक्विडिटी इस साल नज़र आती है, क्या हर साल पॉसिबल है? ऑफकोर्स नहीं है। तो इतनी तेज़ी भी नहीं आएगी, तो रिटर्न्स भी आपके यहाँ पर twenty four percent, twenty five percent, thirty percent मिलते हैं तो ऑफकोर्स बहुत अच्छी बात हो जाती है। अभी तो आठ महीने में चालीस परसेंट के शानदार रिटर्न्स बनाए दिखाई पड़ते हैं, लेकिन एक्सपेक्टेशन रियल होने चाहिए और कंसिस्टेंसी फॉलो करना जरूरी है। और एक और चीज़ कि भले ही अगस्त का महीना लॉस में नहीं गया है, लेकिन कभी ना कभी लॉस वाला महीना भी आएगा। अगर आप उसे स्वीकार नहीं कर सकते, उसे आप यहाँ पर डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं, तो ट्रेडिंग आपके लिए नहीं है। लॉस को भी स्वीकार करना पड़ता है, सिर्फ प्रॉफिट से प्यार करेंगे तो नहीं चलेगा, लॉस को एक्सेप्ट करना है और अपनी ट्रेडिंग कंटिन्यू रखना जरूरी है, कंसिस्टेंसी फॉलो करना जरूरी है। क्योंकि जो अगस्त में हुआ है मेरे हिसाब से क्लासिक एग्जाम्पल है कि यहाँ पर आप कंटिन्यू ट्रेड करते जाते हैं, आपको लगता है आपकी किस्मत खराब है इसलिए सारे ट्रेड खराब जा रहे हैं, आप ट्रेड करना छोड़ देते हैं और लास्ट में दो चार ट्रेड ऐसे निकलते हैं जहाँ पर छप्पर फाड़ के प्रॉफिट होता है। कुछ लोगों ने बताया आई एक्स मैंने अभी तक होल्ड किया है, मैंने साढ़े पाँच सौ पर बेचा है, तो जितना प्रॉफिट दो महीने में नहीं हुआ एक ट्रेड में से निकल जाता है। इसीलिए कंसिस्टेंसी फॉलो करना जरूरी है। अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you, stay happy, happy investing.